Hello everyone, welcome to StudyTube. तो हम लोग बढ़ते हैं इस सीरीज में आगे और देखते हैं इसका पार्ट 5। पार्ट 4 तक हम लोगों ने ऑलरेडी कवर किया हुआ है। पार्ट 4 तक हम लोगों ने कवर कर लिया हुआ है 1700 सवाल। आज हम लोग चलेंगे 701 से, 701 से स्टार्ट करेंगे और इसके आगे जाएंगे। हम लोग हर हज़ार सवाल के बाद क्या कर रहे हैं, क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर को फिर से शुरू करते हैं 1 से। इसीलिए 1700 सवाल पूरे हो चुके हैं, लेकिन आज हम लोग 701 से आगे बढ़ेंगे। तो पिछले पार्ट्स को देखने के लिए आप चैनल के प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो, वहां आपको सारे पार्ट्स मिल जाएंगे इस सीरीज के। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 701 से। डैश के अनुसार नियत ताप पर गैस का आयतन दाब के व्युत्क्रम अनुपाती होता है। ताप नियत है और जो दाब है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, वॉल्यूम के। तो ये होता है बॉयल का नियम। किस नियम के अनुसार नियत दाब पर, इस बार क्या है, दाब नियत है, गैस का आयतन ताप के समानुपाती होता है, यानी V डायरेक्टली T के होता है। ये हमारा चार्ल्स का नियम, चार्ल्स लॉ। किस नियम के अनुसार नियत आयतन पर, इस बार आयतन क्या है, नियत है, गैस का दाब ताप के समानुपाती होता है, यानी P डायरेक्टली T के होता है। यह है गे-लुसेक का नियम, गे-लुसेक्स लॉ। डैश के अनुसार नियत ताप पर, इस बार क्या है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, गैस का आयतन मोल के संख्या के समानुपाती है, तो V directly directly proportional to mole, ये N है मोल, तो ये है एवोगाद्रो का नियम। तो ये सारे जो हैं ये है गैस के नियम जो आप ध्यान में रखिए, इन सब के ऊपर सवाल पूछे जाते हैं। डैश एक आदर्श गैस समीकरण है, PV is equal to nRT, ये है आइडियल गैस इक्वेशन। P है यहाँ पर दाब, V है वॉल्यूम, N है मोल, R है गैस कांस्टेंट और T है टेम्परेचर इन केल्विन। वर्गीकरण के जनक कहे जाते हैं कार्ल लीनियस। लाइकेन सूचक है प्रदूषण के, जहां प्रदूषण ज़्यादा होता है वहां लाइकेन ग्रो नहीं करते हैं। चूने के पानी, चूने के पानी का रासायनिक सूत्र होता है CaOH का होल ट्वाइस, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। पित्त रस कौन बनाता है? ये बनाता है यकृत। पित्त रस कहाँ संचित होता है? पित्ताशय में, गॉल ब्लैडर में, बनता लीवर में है, स्टोर होता है गॉल ब्लैडर में। न्यूरॉन का कौन सा भाग सूचना को ग्रहण करता है? ये ग्रहण करता है द्रुमिका, जिसे हम लोग अंग्रेजी में डेंड्राइट बोलते हैं। आमाशय की दीवार को अम्लता से कौन रक्षा करता है? आमाशय की दीवार को अम्लता यानी कि HCl से बचाता है म्यूकस। लार ग्रंथि कौन सी एंजाइम स्रावित करती है? लार ग्रंथि स्रावित करती है एमाइलेज, सलाइवरी एमाइलेज, जिसे टाइलिन भी कहा जाता है। फलों के अध्ययन को कहते हैं पोमोलॉजी। जीवों के शरीर की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्या है? यह है कोशिका। दृश्य प्रकाश में सबसे अधिक तरंगदैर्ध्य किसका होता है? जो श्वेत प्रकाश है उसमें सबसे अधिक तरंगदैर्ध्य होता है लाल रंग के प्रकाश का, क्योंकि श्वेत प्रकाश में 7 रंग के प्रकाश सम्मिलित है, तो सबसे ज़्यादा तरंगदैर्ध्य है लाल रंग के प्रकाश का। और सबसे कम तरंगदैर्ध्य है बैंगनी रंग के प्रकाश का। याद रखिएगा, जिसका तरंगदैर्ध्य जितना ज़्यादा होता है उसकी एनर्जी उतनी ही कम होती है, ऊर्जा उतनी ही कम होती है। मतलब बैंगनी रंग के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य क्या है? सबसे कम है, तो इसकी एनर्जी सबसे अधिक है, और लाल रंग के प्रकाश के पास तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा है, मतलब उसकी ऊर्जा उतनी ही कम है। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा कि एनर्जी और लेमडा में, वेवलेंथ में उल्टा संबंध होता है। कोशिका में ग्लूकोज सब आ, सबसे पहले सबसे पहले यहाँ छूट गया है, लिखना पड़ेगा, सबसे पहले कोशिका में ग्लूकोज सबसे पहले कोशिका द्रव में पहले टूटता है। कोशिका में ग्लूकोज सबसे पहले कोशिका द्रव्य में टूटता है, कोशिका द्रव में टूटता है। किस में टूटता है, यहाँ सवाल पूछने का ये मतलब है। सबसे पहले ये पायरुवेट में टूटता है या फिर बोल दो पायरुविक अम्ल में टूटता है। पायरुविक अम्ल ये तीन कार्बन वाला कार्बनिक यौगिक है। तो चाहे श्वसन चाहे श्वसन वायवीय हो या फिर हो अवायवीय, दोनों ही केसेस के अंदर जो ग्लूकोज टूटता है वो सबसे पहले कोशिका द्रव में टूटता है और पायरुवेट में टूटता है। सीनेबार किसका अयस्क है? ये अयस्क है मरकरी का, पारा का। प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? कार्बन डाइऑक्साइड आवश्यक है। राइबोसोम किसका संश्लेषण करता है? प्रोटीन का संश्लेषण करता है, इसलिए राइबोसोम को प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है। प्रकंद क्या है? प्रकंद भूमिगत तना का रूपांतरण है, जैसे कि हल्दी है, अदरक है, ये सारे क्या है? प्रकंद है। हल्दी और अदरक प्रकंद है जो कि भूमिगत तने का रूपांतरण है। ओजोन का आणविक द्रव्यमान क्या है? यह है 48। ओजोन का रासायनिक सूत्र होता है O3। ऑक्सीजन का एटॉमिक मास है 16, यहाँ पर तीन ऑक्सीजन एटम्स है तो 16 तिहाई में 48। आधुनिक आवर्त सारणी में कुल कितने ऊर्ध्वाधर कॉलम है? ऊर्ध्वाधर कॉलम का मतलब होता है समूह, समूह यानी कि ग्रुप, तो 18 ग्रुप्स हैं। आधुनिक आवर्त सारणी में कुल कितने क्षैतिज पंक्तियां हैं? क्षैतिज पंक्तियां बोले तो आवर्त, तो डायरेक्ट समूह आवर्त ना लिख करके ऊर्ध्वाधर कॉलम, क्षैतिज पंक्तियां, इस तरह से सवाल दे दिए जाते हैं। तो टोटल कितने हैं? 7। कौन सी गैस पराबैंगनी किरणों से हमें बचाती है? यह ओजोन गैस। श्वसन के दौरान ग्लूकोज अणु ऊर्जा प्रदान करने के लिए किसमें टूटता है? तो ग्लूकोज मॉलिक्यूल जो होता है वो फाइनली टूटता है कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एटीपी में। मेनली ये है एटीपी जिससे ऊर्जा मिलती है, ये सारे जो है सह उत्पाद के रूप में बनते हैं। किसे भारी हाइड्रोजन कहा जाता है? ड्यूटेरियम को भारी हाइड्रोजन कहा जाता है। इसे हम लोग सिंबल कैपिटल डी से दिखाते हैं। दंत रोग विशेषज्ञ किस दर्पण का उपयोग करते हैं? अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। पोलियो के टीके की खोज किसने की? जोनास साल्क ने की। छुई मुई पौधा का वैज्ञानिक नाम क्या है? मिमोसा पुडिका है। वयस्क शरीर में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? 206 होती है। भोपाल गैस त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था। सबसे ज़्यादा कार्बन किस कोयले में पाया जाता है? मुख्य रूप से कोयला के चार प्रकार होते हैं, पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस और एंथ्रेसाइट। तो सबसे ज़्यादा जो कोयला है, सॉरी सबसे ज़्यादा जो कार्बन है ये एंथ्रेसाइट में मिलेगा, उससे कम मिलेगा बिटुमिनस में, उससे कम मिलेगा लिग्नाइट में, और सबसे कम या फिर बोल दो सबसे खराब है कोयले का प्रकार पीट।
ठीक है, कोयले का प्रकार पीट, ये सबसे खराब कोयला होता है, इसमें कोयला बहुत ही कम होता है। सबसे बढ़िया क्वालिटी का होता है एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट को कठोर कोयला कहा जाता है, लिग्नाइट को भूरा कोयला कहा जाता है, बिटुमिनस को मृदु कोयला कहा जाता है, बिटुमिनस सॉफ्ट कोल। मादा एनोफिलीज मच्छर किस रोग की वाहक है? मलेरिया की वाहक है। बॉक्साइट किसका खनिज या अयस्क है? एल्यूमिनियम का खनिज है। अवायवीय श्वसन में ग्लूकोज किसमें बदल जाता है? अवायवीय श्वसन में ग्लूकोज बदल जाता है लैक्टिक अम्ल में। रेडियोधर्मिता की खोज किसने की? हेनरी बेक्वेरेल ने की। मानव शरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन है? यह है महाधमनी, जिसे बोलते हैं एओर्टा। जीभ में स्वादग्राही को क्या कहा जाता है? गस्टेटरी रिसेप्टर बोलते हैं। जिप्सम का रासायनिक नाम क्या है? यह कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट। किडनी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? नेफ्रोलॉजी कहा जाता है। बायोगैस में कौन सी गैस सबसे अधिक पाई जाती है? मीथेन गैस सबसे अधिक पाई जाती है। हीरे में चमक किसके कारण होती है? प्रकाश के आंतरिक परावर्तन के कारण होती है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण होती है। आयोडीन की कमी से किस ग्रंथि में सूजन आ जाती है? थायराइड ग्रंथि में सूजन आ जाती है। कोशिका की ऊर्जा इकाई क्या है? यह है एटीपी। एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। मैग्नेटाइट का रासायनिक सूत्र क्या है? यह F E three, F E three O four और हेमेटाइट का बोल दे तो F E two O three. Japan में मिनी माता आपदा किस प्रदूषण के कारण हुई? पारा के कारण। जापान में इटाई इटाई आपदा किस प्रदूषण के कारण हुई? कैडमियम प्रदूषण के कारण। पुष्पी पादप में नर जनन भाग क्या कहलाता है? पुंकेसर कहलाता है, अंग्रेजी में बोलते हैं स्टेमेन। पुष्पी पादप में यहां लिख दो मादा, मादा जनन भाग क्या कहलाता है? स्त्री केसर कहलाता है या फिर अंडप बोल दो, अंग्रेजी में बोलते हैं कार्पल, कार्पल भी बोलते हैं और पिस्टिल भी बोलते हैं, pistil, P I S T I L, pistil. वायुमंडलीय दाब को किस उपकरण से मापा जाता है? बैरोमीटर से मापा जाता है। वृक्क की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं? वृक्काणु कहते हैं, यानी कि नेफ्रॉन। पालक के पत्ते किसके प्रबल स्रोत हैं? लोहा के प्रबल स्रोत हैं। मृदु पेय में कौन सा अम्ल पाया जाता है? फास्फोरिक अम्ल पाया जाता है और कार्बोनिक अम्ल पाया जाता है। फास्फोरिक और कार्बोनिक अम्ल पाया जाता है। किस गैस का उपयोग आग बुझाने के लिए किया जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस का इस्तेमाल किया जाता है आग बुझाने के लिए। विद्युत बल्ब, हीटर और इलेक्ट्रिक आयरन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? विद्युत धारा के तापीय प्रभाव पर। विद्युत धारा के तापीय प्रभाव पर एच, एच बराबर आई स्क्वायर आर टी, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, या फिर बोल दो जूल के तापीय नियम पर। कौन सा द्रव छोटी आंत से वसा को लेकर के जाता है? यह लसिका लिम्फ। डेसिबल से क्या मापा जाता है? डेसिबल से मापा जाता है साउंड इंटेंसिटी। साउंड इंटेंसिटी, ध्वनि की तीव्रता। इसको काट दो।
डेसिबल से क्या मापा जाता है? ध्वनि की तीव्रता यानी कि साउंड इंटेंसिटी। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? ग्राम बेल ने किया था। पलकें साफ करने के लिए किस अम्ल का उपयोग किया जाता है? बोरिक अम्ल का उपयोग किया जाता है। यह है रासायनिक सूत्र। बोरिक अम्ल एक माइल्ड एंटीसेप्टिक होता है। दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को क्या कहते हैं? विलयन कहते हैं। ऑन्कोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? कैंसर का अध्ययन होता है। जलती हुई मोमबत्ती में पिघला हुआ द्रव किस प्रक्रिया द्वारा बत्ती पर ऊपर चढ़ता है? केशिकत्व के कारण या केशिका गतिविधि के कारण यानी कि कैपिलरी एक्शन के कारण। सहसंयोजी आबंध कैसे बनता है? इलेक्ट्रॉन की साझेदारी से बनता है। प्रोटीन किससे मिलकर बना होता है? एमिनो एसिड से मिलकर के बना होता है। विद्युत जनित्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये काम करता है फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पर। मानव शरीर में वृद्धि के लिए किस ग्रंथि का हार्मोन जिम्मेदार है? वृद्धि हार्मोन जिम्मेदार है पीयूष ग्रंथि का हार्मोन। हमसे ग्रंथि का नाम पूछा था तो पीयूष ग्रंथि। भर्जन में सल्फाइड अयस्क को किसमें बदला जाता है? भर्जन जो कि सल्फाइड अयस्क के लिए इस्तेमाल होता है, इसमें सल्फाइड अयस्क को ऑक्साइड में बदला जाता है। नेत्र की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर सकता है क्या कहलाता है? इसे बोलते हैं समंजन क्षमता, पावर ऑफ एकोमोडेशन। एडीज मच्छर किस रोग का वाहक है? डेंगू का वाहक है। किस जैव रासायनिक प्रक्रिया द्वारा खमीर शर्करा को एथेनॉल में बदलता है? जो ईस्ट है वो शर्करा को एथेनॉल में बदलता है, शुगर को एथेनॉल में बदलता है, यह है फर्मेंटेशन किण्वन। इथोलॉजी क्या है? जंतुओं के व्यवहारों का अध्ययन इथोलॉजी कहलाता है। विडाल जांच किससे संबंधित है? ये टाइफाइड के लिए जांच है। आधुनिक मरकरी थर्मामीटर के आविष्कारक है डेनियल फ़ारेनहाइट। मृत कोशिका का निष्कासन या अपशिष्ट पदार्थों का निष्कासन कौन सा कोशिकांग के द्वारा होता है? लाइसोसोम के द्वारा होता है। प्रत्यक्ष जनन अंग वाले, प्रत्यक्ष जनन अंग वाले यानी जिनके जनन अंग दिखते हैं या बीज देने वाले पादपों को क्या कहा जाता है? फैनरोगैम कहा जाता है। ये फैनरोगैम के अंतर्गत आते हैं जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स। भाप इंजन परिवर्तित करता है, भाप इंजन परिवर्तित करता है ऊष्मीय ऊर्जा को, ऊष्मीय ऊर्जा को, हीट एनर्जी को, हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में यानी कि यांत्रिक ऊर्जा में। तो ये याद रखिएगा, यहाँ छूट गया है। ऊष्मीय ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में भाप इंजन बदलता है। भाप इंजन के आविष्कारक है जेम्स वॉट। थियोफ्रास्टस किसके जनक है? वनस्पति विज्ञान के जनक है। किसी बंद हॉल में ध्वनि का बार बार परावर्तन क्या कहलाता है? अनुरणन कहलाता है। वर्णक जो ऑक्सीजन को फेफड़ों से उत्तक तक ले जाने में सहायक है, यह है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन जो हमारे ब्लड में है। आरएनए का पूर्ण रूप है राइबोन्यूक्लिक एसिड, राइबोन्यूक्लिक अम्ल। यदि किसी व्यक्ति की किडनी काम नहीं कर रही हो, नहीं कर रही हो, नहीं कर रही हो तो उसके उपचार के लिए किस प्रक्रिया का उपयोग किया जाएगा? हीमोडायलिसिस करवाया जाएगा। हीमोडायलिसिस करवाया जाएगा। जो डायलिसिस मशीन होती है उसे हम लोग कृत्रिम वृक्क बोलते हैं, आर्टिफिशियल किडनी बोलते हैं।
मछलियों के हृदय में कुल कितने कक्ष होते हैं? दो कक्ष होते हैं। उभयचर और सरीसृप के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तीन कक्ष होते हैं। मगरमच्छ मगरमच्छ के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? देखो मगरमच्छ जो है ये भी सरीसृप है, होने तीन कक्ष होने चाहिए थे, लेकिन याद रखिएगा मगरमच्छ के हृदय में चार कक्ष होते हैं, चार चैम्बर्स होते हैं। पक्षी और स्तनधारी के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? हार्ट में कितने चैम्बर्स होते हैं? चार चैम्बर्स होते हैं। किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं? पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं। एक्स किरण की खोज किसने की थी? विलहेम रॉन्टजन ने की थी। पक्षियों का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी कहलाता है। भोजन पाचन के चरणों का सही क्रम क्या है? सबसे पहले होता है अंतर्ग्रहण, हम भोजन मुंह में डालते हैं, उसके बाद पाचन होता है उसका, उसके बाद अवशोषण होता है, ब्लड में जाता है, स्वांगीकरण होता है, यूज होता है, उत्सर्जन अपचित भोजन को बाहर निकालता है। बौनापन किस हार्मोन के कमी के कारण होता है? वृद्धि हार्मोन के कमी के कारण होता है वृद्धि हार्मोन, जो पिट्यूटरी ग्लैंड बनाती है। काला जर या फिर काला बुखार किसके कारण होता है? ये होता है प्रोटोजोआ लिशमेनिया डोनोवानी के कारण। वाहक है सैंड फ्लाई, बालू मक्खी। प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने प्रस्तावित किया? चार्ल्स डार्विन ने किया। कार्बोलिक अम्ल किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है फिनॉल को। ग्रहों के गति के नियम किसने दिए? केपलर ने दिए। पादप कोशिका में कौन सा कोशिकांग पाया जाता है जो जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता? यह है प्लास्टिड, जैसे कि क्लोरोप्लास्ट। ब्यूना एस जो कि एक संश्लेषित रबर है का एकलक क्या है? ब्यूना एस जो कि एक पॉलीमर है, एकलक है ब्यूटाडाइन, ब्यूटाडाइन और स्टाइरीन। ऐसे ही ब्यूना एन भी है जो कि एक नेचुरल सॉरी सिंथेटिक रबर है। ब्यूना एस भी सिंथेटिक रबर है, ब्यूना एन भी सिंथेटिक रबर है, ये पॉलीमर है और इसका मोनोमर यूनिट है ब्यूटाडाइन और एक्राइलोनाइट्राइल, एक्राइलोनाइट्राइल। विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? पीएच स्केल का उपयोग किया जाता है। पीएच स्केल के आविष्कारक है Sorensen. Ilium pubis ischium, ilium pubis और इस्कियम, इलियम प्यूबिस और इस्कियम शरीर के किस अंग के भाग हैं? ये तीनों श्रोणी मेखला की अस्थियां हैं। पेल्विक गर्डल के ये तीन बोन्स हैं जो आपस में फ्यूज होते हैं और एक बोन पेल्विक गर्डल बनाते हैं। पादप हार्मोन के उदाहरण हैं ऑक्सीन है, साइटोकाइनिन है, जिबरलिक अम्ल है या इसी को जिबरलिन बोलते हैं, एब्सिसिक एसिड है और इथाइलिन है। एकमात्र गैसीय पादप हार्मोन है ethylene, ethylene C H two double bond C H two. मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यह है यकृत। मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यह अग्नाशय, पैनक्रियाज। और अग्नाशय एक मिश्रित ग्रंथि है, यानी कि अंतःस्रावी ग्रंथि और बहिःस्रावी ग्रंथि दोनों है। मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? यह थायराइड ग्रंथि। किडनी की किस इकाई के द्वारा रक्त को छाना जाता है? नेफ्रॉन के द्वारा छाना जाता है, वृक्काणु के द्वारा। एस्टर का रासायनिक सूत्र क्या है? रासायनिक सूत्र का मतलब यहाँ पर सामान्य सूत्र से, जनरल फार्मूला से, यह है आर सी ओ आर। यह है एल्काइल ग्रुप, आर से मतलब एल्काइल ग्रुप और यहाँ भी आर से मतलब एल्काइल ग्रुप।
कमरे के तापमान पर कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? यह है मरकरी। कौन सी गैस रूम तापमान पर हरे पीले रंग की होती है? यह है क्लोरीन। कौन सा यौगिक 373 केल्विन पर गर्म करने पर कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट में बदल जाता है और उसका प्रयोग खिलौना सजावटी सामान बनाने में होता है? यह है plaster of plaster of Paris. Cyclone 30 का संबंध किस रोग से है? कैंसर। पौधों में प्रकाश संश्लेषण के लिए चार महत्वपूर्ण घटक क्या है? यह है कार्बन डाइऑक्साइड, जल है, प्रकाश है, क्लोरोफिल है। सबसे मीठा प्राकृतिक शर्करा है फ्रक्टोज, रासायनिक सूत्र है C six H twelve O six जो ग्लूकोज का है। स्याही किसका मिश्रण है? ये जल और रंजक का मिश्रण है। लैक्टोज क्या है? शर्करा जो दूध में पाया जाता है वो लैक्टोज है। एंजाइम मूलतः होते हैं प्रोटीन। किस विटामिन में कोबाल्ट उपस्थित होता है? यह विटामिन बी ट्वेल्व, सियानोकोबालामिन इसका रासायनिक नाम है। स्थूल कोण उत्तक यानी कि कॉलेनकाइमा उत्तक किस प्रकार का उत्तक है? यह सरल अस्थायी उत्तक। जिप्सम में क्रिस्टल जल के रूप में जल के कितने अणु मौजूद होते हैं? जिप्सम का रासायनिक नाम होता है कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट, दो जल के अणु होते हैं। एक कोशिकीय कवक कौन सा है? यह खमीर ईस्ट। ईस्ट में कौन सा विटामिन सबसे अधिक पाया जाता है? विटामिन बी पाया जाता है, लेकिन बी ट्वेल्व को छोड़ करके। प्रोटियम में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी है? प्रोटियम हम बोलते हैं हाइड्रोजन को, जो आप हाइड्रोजन जानते हो बोलते हो वही है प्रोटियम। और हम ये भी बोलते हैं कि हाइड्रोजन में एक भी न्यूट्रॉन नहीं होता है, बाकी सारे तत्वों के परमाणु में होता है। तो प्रोटियम यानी कि हाइड्रोजन शून्य न्यूट्रॉन। झूठ पकड़ने वाली मशीन को कहते हैं पॉलीग्राफ। जोड़ों पर दो हड्डियों के बीच पाए जाने वाले स्नेहक को क्या कहा जाता है? जोड़ों पर दो हड्डियों के बीच पाए जाने वाले स्नेहक को कहा जाता है साइनोवियल तरल, साइनोवियल फ्लूइड। क्षर और शंकु कोशिकाएं किसमें पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं रेटिना में, यानी रेटिना के ये कोशिकाएं हैं दो प्रकार के। ईयर ड्रम का दूसरा नाम क्या है? टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है। भारतीय मेढक का वैज्ञानिक नाम क्या है? होप्लोबैट्रेकस टाइगेरिनस। होप्लोबैट्रेकस टाइगेरिनस ये भारतीय मेढक का वैज्ञानिक नाम है। पैंथेरा पार्डस किसका वैज्ञानिक नाम है? तेंदुआ का, लियोपार्ड का। सीसा का रासायनिक प्रतीक है पीबी और इसका एटॉमिक नंबर है 82। NaCl, NaCl का रासायनिक नाम है सोडियम क्लोराइड। साधारण नमक भी हम इसे बोलते हैं, टेबल सॉल्ट भी बोलते हैं। अनुवांशिकी के जनक कहे जाते हैं मेंडल। बिल्ली का वैज्ञानिक नाम क्या है? यह है फेलिस कैटस। पर्णहरित में कौन सी धातु पाई जाती है? पर्णहरित में पाई जाती है मैग्नीशियम धातु। अम्लीय वर्षा के कारण है सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स जो वायु में मौजूद है। ग्लिसरॉल और डैश मिलकर लिपिड बनाते हैं। ग्लिसरॉल और वसी अम्ल फैटी एसिड मिलकर के लिपिड बनाते हैं। फैटी एसिड्स जैसे कि ओलिक अम्ल है, स्टेरिक अम्ल है, पामिटिक अम्ल है, ये सारे हैं वसी अम्ल के उदाहरण।
सभी मच्छरों की प्रजातियां अपने जीवन चक्र में चार अलग अलग अवस्थाओं से गुजरती हैं, उनका क्रम क्या है? मच्छर का एक अंडा है, वो अंडा पहले बदलेगा लार्वा में, लार्वा से प्यूपा, प्यूपा से वयस्क और वापस से वो अंडा देगा। तो ये चार अवस्थाएं हैं। विद्युत का सबसे अच्छा चालक है चांदी। दूध में कौन सा प्रोटीन होता है? कैसीन होता है। दाद किस कारण होता है? कवक के कारण होता है। उंगली नुमा प्रवर्ध द्वारा भोजन ग्रहण किसके द्वारा किया जाता है? उंगली नुमा प्रवर्ध द्वारा भोजन ग्रहण किसके द्वारा किया जाता है? ये अमीबा की बात की जा रही है। अमीबा में उंगली नुमा प्रवर्ध द्वारा भोजन ग्रहण किसके द्वारा किया जाता है? सीडोपोडिया के द्वारा किया जाता है। मांसपेशियों की थकान किसके संचय के कारण होती है? लैक्टिक अम्ल के संचय के कारण होती है। गोल कृमि में कौन सा तंत्र नहीं पाया जाता है? श्वसन तंत्र नहीं पाया जाता है, परिसंचरण तंत्र नहीं पाया जाता है और कंकाल तंत्र नहीं पाया जाता है। प्रोटीन पाचन के बाद किसमें बदल जाता है? अमीनो एसिड में बदल जाता है। एनोडीकरण प्रक्रिया में कौन सा अम्ल का उपयोग होता है? सल्फ्यूरिक अम्ल का इस्तेमाल किया जाता है। नाभिकीय संयंत्र में मंदक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? जल, भारी जल, ग्रेफाइट, जल यानी कि एच टू ओ, हल्का जल भी बोलते हैं, भारी जल यानी कि डी टू ओ, ग्रेफाइट, इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल होता है न्यूक्लियर पावर प्लांट में मॉडरेटर के रूप में। मेंडलीव का आवर्ती नियम किस पर आधारित है? परमाणु द्रव्यमान पर आधारित है। किस विलयन में विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है? जिनमें आयन नहीं होते हैं उस विलयन में विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है, जैसे चीनी पानी का विलयन हो गया, अल्कोहल और ग्लूकोज का विलयन हो गया। ब्रासिका रापा किसका वैज्ञानिक नाम है? ये सरसों का है वैज्ञानिक नाम। क्लोरोफ्लोरोकार्बन में कौन से गैस, क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कौन से गैस से ओजोन की क्षति पहुंचती है? ओजोन को क्षति पहुंचती है, ओजोन को क्षति पहुंचती है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कौन से गैस से ओजोन को क्षति पहुंचती है? यह है क्लोरीन गैस। तो आज के इस वीडियो में हम लोगों ने देखा डेढ़ सौ सवाल। आ, जो अगला पार्ट होगा उसमें भी हम लोग डेढ़ सौ सवाल देखेंगे। तो ये वीडियो यहीं पर आ, समाप्त होता है। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you so much.